Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाएँगे homestyle mutton curry. चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। mutton curry बनाने के लिए मैं यहाँ पे कुछ सामग्री ली हूँ। उसमें मेरा वन एल बी मटन है, दो बिग साइज़ ओनियन ली हूँ, green chilli, one tomato, four potato, ginger garlic का पेस्ट और मस्टर्ड ऑयल। यहाँ पे मैं कुछ होल स्पाइसेस ली हूँ, जिसमें दो तेज़पत्ता है, दालचीनी, इलायची, लौंग और बड़ी इलायची है। और यहाँ पे मैं ली हूँ धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, मटन मसाला एंड गरम मसाला। मैं यहाँ पे एक पैन ले ली हूँ, उसमें मैं डाल दूँगी मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल गर्म होने के बाद उसमें डाल देंगे पटेटो। पटेटो को यहाँ पे मैं बिग बिग साइज़ में काट ली हूँ। पटेटो को जस्ट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। पटेटो ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो आप पोटैटो यूज़ कर सकते हो, आपको नहीं पसंद है तो आप पोटैटो को स्किप कर सकते हो। पोटैटो मेरा हल्का ब्राउन हो चुका है, हम अभी पोटैटो को निकाल लेंगे। इसको फ्राई में just two to three minutes fry की हूँ हाई फ्लेम में। अभी हम इसमें सारा होल स्पाइसेस डाल देंगे। होल स्पाइसेस डालने के बाद हम उसमें डालेंगे ओनियन। यहाँ पे मैं टू ओनियंस को रफली चॉप कर ली हूँ। और ओनियन में हम थोड़ा सा सॉल्ट दे देंगे और ओनियन को लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ओनियन हल्का फ्राई होने के बाद उसमें हम डालेंगे ग्रीन चिली, जिंजर गार्लिक का पेस्ट। यहाँ पे मैं टू टेबलस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट यूज़ की हूँ। सारा चीज़ को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इस मसाला में डालेंगे हल्दी का पाउडर। हल्दी का पाउडर डालने के बाद सारा मसाले को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। जिंजर गार्लिक पेस्ट का रॉ फ्लेवर जाने तक हम इसको कुक करेंगे और उसमें डाल देंगे जीरा पाउडर और धनिया पाउडर। सारा चीज़ को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मसाले को मिक्स करने के बाद हम उसको ढक के लो फ्लेम में कुक करेंगे। ऐसे करने से जो ओनियन था, ओनियन बहुत अच्छी तरह कुक हो जाता है। देखिए मेरा जो ओनियन था वो बहुत अच्छी तरह कुक हो चुका है। इस मसाले में अभी हम डाल देंगे टमाटो। टमाटो को मसाले में अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसको ढक के टमाटो कुक होने तक कुक करेंगे। देखिए पाँच मिनट के बाद मेरा जो टमाटो था वो अच्छी तरह गल चुका है। अभी हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला और मटन मसाला। सारा मसाले को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। सारा मसाला अच्छी तरह कुक होने के बाद हम उसमें डाल देंगे मटन। मटन को मसाले में अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसको कवर करके हम लो फ्लेम में कुक करेंगे और मटन को हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे, नहीं तो मसाला नीचे लगने के बाद जलने का स्मेल आ जाता है। यहाँ पे मैं मटन को कढ़ाई में कुक कर रही हूँ। कढ़ाई में कुक होने के लिए मटन मिनिमम टू आवर्स लगता है।
और आपके पास टाइम कम है, आप जल्दी बनाने चाहते हो तो इसको आप प्रेशर कुकर में भी कर सकते हो। लेकिन कढ़ाई में स्लो कुक करने से मटन का जो फ्लेवर और टेस्ट होता है वो बहुत अच्छा आता है, इसीलिए मैं आज कढ़ाई में कर रही हूँ। मटन कुक करने के टाइम हम उसको बीच बीच में चलाते हुए कुक करेंगे। ये मटन कुक होते हुए मेरा वन आवर हो चुका है, यह अभी फिफ्टी परसेंट कुक हुआ है। जनरली जो मटन बनता है वो उसमें बहुत ज़्यादा ऑयल यूज़ होता है, लेकिन यहाँ पे मैं बहुत कम ऑयल में इसको बना रही हूँ, इसीलिए मैं इसको लो टू मीडियम फ्लेम में रखी हूँ और उसको बीच बीच में चलाते हुए कुक कर रही हूँ। मेरा जो मटन था वो यहाँ पे sixty to seventy percent cook हो चुका है। उसमें अभी मैं डाल दी हूँ फ्राइड पटेटो। पटेटो को मिक्स कर लेंगे और पटेटो को हम थोड़ी देर मसाले में फ्राई कर लेंगे। पटेटो को मसाले में थोड़ी देर फ्राई करने के बाद हम उसमें दे देंगे पानी। अपने टेस्ट के हिसाब से सॉल्ट। सॉल्ट देने के बाद हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम में इस मटन और पटेटो को कुक होने के लिए छोड़ देंगे। और यहाँ पे जो मेरा मटन और पटेटो था वो बहुत अच्छी तरह कुक हो चुका है और मुझे थोड़ा ग्रेवी चाहिए, इसीलिए मैं अभी फ्लेम को ऑफ कर दूँगी और उसमें मैं डाल दूँगी धनिया का पत्ता। टू आवर्स के बाद मेरा मटन ग्रेवी बनके तैयार है। ये खाने में बहुत अच्छा लगता है और ये बहुत लाइट है, मैं इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल यूज़ नहीं की हूँ। आप इसको घर में बनाइए और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। Thank you.